Hello everyone, welcome to our channel. आज हम आपके लिए लाए हैं पारने की रेसिपी। दो टेबलस्पून कैर और पाव कप मूंग को दो घंटे तक भिगो के रखें। 10 से 15 बादाम भिगो के रखें। लौंग मिश्री का पानी बनाने के लिए हाफ़ कप पानी में डोरा मिश्री का पाउडर ऐड करें और हाफ़ टी स्पून लौंग का पाउडर डालकर मिक्स करके ढककर साइड में रख दें। हमारा लौंग मिश्री का पानी तैयार है। अब गुड़ का पानी बनाते हैं। दो चम्मच देसी गुड़ में आधा कप पानी डालकर साइड में रख दें। गूंद की राब बनाने के लिए एक भगोने में दो टेबलस्पून घी गरम करके उसमें गोंद डालकर इसे फूलने दें। फूलने के बाद इसमें तुरंत ही थ्री फोर्थ कप पानी डालें। एक बार मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे खिसा हुआ सूखा नारियल, दरदरा पिसा हुआ कागज़ी बादाम, पाव चम्मच पीपरा मूठ का पाउडर, वन एट्थ या दो चुटकी सौंठ पाउडर, दो टेबलस्पून देसी गुड़। आप चाहे तो गुड़ की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे उबलने के लिए साइड में रख दें। पहले से भिगोए हुए मूंग को कुकर में डालकर तीन सीटी लेकर इस तरह से तड़का लगाएँ। दो टेबलस्पून घी गरम करके इसमें हींग और जीरा डालें। अब इसमें उबले हुए मूंग डालें। थोड़े से मूंग को मूंग के पानी के लिए बचाकर रखें। हाफ़ टी स्पून हल्दी, पाव चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। क्योंकि पाने में हम ज़्यादा खट्टा और तीखा नहीं खाते, इसलिए हमने एक चुटकी अमचूर पाउडर डाला है। इसमें एक टेबलस्पून पानी डालकर इसे ढककर एक मिनट तक पकने दें। मूंग का पानी बनाने के लिए बचे हुए मूंग और पानी को ब्लाइंड कर लें। आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब एक छन्नी की मदद से इसे छान लें। अब हम इस मूंग के पानी को तड़का देंगे। एक कढ़ाई में दो टीस्पून घी गरम करें। इसमें हींग, पाव टीस्पून जीरा और पाव टीस्पून हल्दी डालकर तैयार किया हुआ मूंग का पानी डालें। नमक स्वाद अनुसार अच्छे से मिक्स कर लें और उबलने के बाद इसे ढककर साइड में रख दें। पीपरा मोट का दूध बनाने के लिए घी में हाफ़ टी स्पून पीपरा मोट का पाउडर और पाव चम्मच सौंठ पाउडर डालें। एक बार मिक्स करने के बाद थ्री फोर्थ कप दूध डालें। चीनी स्वाद अनुसार। अब इसे मिक्स करके उबलने दें।
उबाल आने पर फ्लेम ऑफ करके इसे ढककर साइड में रख दें। कैर को तड़का लगाने के लिए एक कढ़ाई में एक टेबलस्पून घी गरम करके उसमें हींग, जीरा, पाव चम्मच हल्दी, उबले हुए कैर, पाव चम्मच धनिया पाउडर, एक पिंच लाल मिर्च, नमक स्वाद अनुसार। अब इसे मिक्स करके एक कटोरी में निकाल लें। आइए तो बचे हुए कैर के पानी को तड़का लगाते हैं। इसी कढ़ाई में हींग और जीरा डालकर कैर का पानी डालें। पाव चम्मच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार, पाव चम्मच धनिया पाउडर। उबाल आने पर इसे ढककर साइड में रख दें। पापड़ की चूरी बनाने के लिए पापड़ को गैस पे इस तरह से सेक लें। होममेड papad ki recipe का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। पापड़ का चूरा करके एक कटोरी में निकालें। इसमें तीन टीस्पून घी ऐड करें। अच्छे से मिक्स करके साइड में रख दें। पीपरामूड और सूंठ की गोलियाँ बनाने के लिए एक कटोरी में दो टेबलस्पून पीपरामूड का पाउडर, एक टीस्पून सौंठ पाउडर, एक टीस्पून भूरा शक्कर या मिश्री पाउडर, तीन टीस्पून घी। अब इसे अच्छे से मिक्स करें। अब इसकी छोटी छोटी गोलियाँ तैयार कर लें। इस तरह से एक कटोरी में निकाल लें। आइए तो parna की thali तैयार करते हैं। एक कटोरी में मूंग, एक कटोरी में कैर, एक कटोरी में papad की चूरी, sounth ki barfi, ajwain ki barfi. इनकी रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। पीपरामूड और सौंठ की गोलियाँ। एक कटोरी में मूंग का पानी डालें, एक कटोरी में कैर का पानी, एक कटोरी में गूंद की राब, एक ग्लास में लविंग का पानी, एक ग्लास में गुड़ का पानी, एक ग्लास में काढ़ा। काढ़ा बनाने की रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आठ से दस भिगोई हुई बादाम, पीपरामुड और सौंठ का दूध। हमारे parna की thali तैयार है। Thank you for watching the video. Please like, share and subscribe.